हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको एक्सल साइज़ का pant cutting करना सिखाएँगे, Jiske liye humne यहाँ पर kapda लिया हुआ है। ठीक है, मैं आपको kapda दिखा देती हूँ। kapda हमने इस प्रकार से 4 fold में रखा है, यानी कपड़े को विड्थ वाइज हमने 4 तह में जमा कर रख लिया है। उसके बाद हमने यहाँ पर किनोरी के साइड में हाफ इंच का एक निशान लगा लिया है, जिससे कि ये हम किनोरी को कट करके हटा देंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर नेफे के लिए 2 इंच कपड़े में निशान लगा देंगे। यहाँ पर हमारा 2 इंच का नेफा बनेगा। तो इस निशान को हमें इस तरीके से सीधा-सीधा मार्क कर देना है, ऐसे देखिए। उसके बाद हमें अपने पैंट की जितनी भी लंबाई है वो रखना है। तो यहाँ पर हमारे पैंट की जो लंबाई है वो है 38 इंच। तो मैं इस तरीके से नेफे के कपड़े को छोड़ते हुए 38 इंच लंबाई मैं इंची टेप को रखकर निशान लगा दूंगी। उसके बाद मैं यहाँ पर बॉटम के लिए 3 इंच पर निशान लगाऊंगी। आप अपने हिसाब से जितना भी चौड़ा बॉटम रखना चाहते हैं उस हिसाब से निशान लगा सकते हैं। और इस तरह से हमें इन दोनों निशानों को सीधा कर देना है। देखिए, इस प्रकार से हमने इन दोनों निशानों को सीधा कर दिया है। उसके बाद हम यहाँ पर हिप जितना भी है उसके हिसाब से कमर का नाप रखेंगे। तो यहाँ पर हिप है 40 इंच, तो हमें उसमें 3 इंच की लूजिंग डालना है, तो हो जाता है 43 इंच। तो उसके बाद हम 43 इंच को 4 से डिवाइड करेंगे, यानी उसके 4 हिस्से करेंगे। तो यहाँ पर हमारा नाप निकल कर आता है 10.5 इंच। तो हम इस प्रकार से 10.5 इंच पर इंची टेप को रखेंगे, किनारी हाफ इंच छोड़ते हुए, और इस तरीके से 10.5 इंच पर एक निशान लगा देंगे। उसके बाद हमें यहाँ पर आसन की लंबाई का नाप रखना है। तो यहाँ पर जैसे ये 10.5 इंच है, तो हमने इस तरीके से आसन का नाप रखना है। तो लंबाई में इंची टेप को पकड़ेंगे और आसन का नाप था हमारा 12 इंच, तो हमने उसमें 2 इंच प्लस करके 14 इंच पर आसन की लंबाई का निशान लगाया है और इस तरीके से निशान को सीधा कर दिया।
उसके बाद हम यहाँ पर जितना हमारा थाइज है उसका नाप रखेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो थाइज का नाप है वो है 26 इंच, तो हम उसका आधा रखेंगे 13 इंच। तो 13 इंच पर इस प्रकार से निशान लगा देंगे और निशान लगाने के बाद यहाँ पर हम 2 इंच पीछे की तरफ एक निशान लगाएंगे। देखिए इस प्रकार से 2 इंच पीछे की तरफ एक निशान लगाया। उसके बाद हमें इन दोनों निशानों को आपस में मिला देना है। देखिए ऐसे हमने इन निशानों को मिला दिया है। अब ये जो हमने निशान लगाया है 2 इंच आगे की तरफ, उसमें हमने गोलाई दे दी है। अब हम इसे नापेंगे और इंची टेप को फोल्ड करते हुए यहाँ पर सेंटर में निशान लगा देंगे। ये हमारी सेंटर क्रीज का निशान है। अब इसे हम नापेंगे और जितना ये आया है उतना ही हमें ऊपर भी निशान लगाना है और उतना ही हमें नीचे बॉटम में भी निशान लगाना है। ये जो क्रीज का निशान हम लगाते हैं वो बिल्कुल सीधा लगाना होता है, नहीं तो हमारी जो पैंट है वो घूमने लगती है। तो उसके बाद हम इस निशान को भी बिल्कुल सीधा सीधा मार्क कर देंगे, ऊपर से लेकर नीचे तक। इस तरीके से सीधे वाले स्केल से हमने इसे सीधा कर दिया है। उसके बाद हमें यहाँ पर अपने बॉटम का नाप देखना है। तो बॉटम का नाप यहाँ पर था 12 इंच, तो मैंने उसका हाफ रखा है 6 इंच। तो सेंटर क्रीज से 3 इंच इस साइड निशान लगाएंगे और 3 इंच हम इस साइड निशान लगाएंगे। तो ये टोटल हमारा जो है 6 इंच आ जाता है। देखिए इस प्रकार से अब जितना हमारा बॉटम था उतना ही हमें ऊपर निशान लगाना है। देखिए 6 इंच इस तरीके से 3 इंच का बॉटम था हाफ हाफ, तो हमें 3 इंच ऊपर भी इसी प्रकार से 6 इंच पर निशान लगा देना है, जिससे कि जब हम अपने बॉटम को फोल्ड करेंगे तो यहाँ पर हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इस तरीके से इस निशान को हमने बिल्कुल सीधा मिला दिया है। उसके बाद हम अपनी ये वाली कर्व स्केल लेंगे और कर्व वाली स्केल से हम इस तरीके से इन निशानों को मिला देंगे। देखिए ऐसे हमने मिला दिया है। ये हमारे फिटिंग के निशान हैं और इस साइड में भी हम स्केल को पलटते हुए निशान को मिला देंगे।
तो देखिए इस प्रकार से हमारा जो पैंट है उसकी ड्राफ्टिंग होती है। सभी साइज़ों के लिए एक ही formule से आप ड्राफ्टिंग कर सकते हैं। इस formule से हर साइज़ का pant cutting कर सकते हैं। वीडियो को देखकर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। तो देखिए दोस्तों, अब हमें अपने बैक पार्ट की ड्राफ्टिंग करना है, Jiske liye हमें इस तरीके से ढाई ढाई इंच के निशान लगाना है। आसन में भी हम ढाई इंच एक्स्ट्रा निशान लगाएंगे और ढाई इंच हमें नीचे की तरफ भी एक्स्ट्रा निशान लगाना है। इस तरीके से हमने ऊपर से लेकर नीचे तक निशान लगा दिए हैं। अब इन निशानों को देखिए किस प्रकार से मिलाएंगे। सबसे पहले कमर से लेकर हमें आसन वाले निशान से मिला देना है। आसन तक हमें ऐसे मिलाना है बिल्कुल सीधा। और यहाँ पर ये जो ढाई इंच का निशान लगाया है, यहाँ पर हमें गोलाई देना है। ये हमारी आसन की गोलाई है बैक पार्ट की। उसके बाद हम अपना कर्व स्केल लेंगे और कर्व वाले स्केल से आसन से लेकर बॉटम तक बिल्कुल निशान के ऊपर रखते हुए इस तरीके से मिला देंगे, जिससे कि हमारे बैक पार्ट की ड्राफ्टिंग भी एक ही साथ हो जाती है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारे बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट की ड्राफ्टिंग कंप्लीट हो गई है। अब हमें सिर्फ यहाँ पर कटिंग करना है। देखिए यहाँ से पहले कटिंग करेंगे, यहाँ पे कोई भी लूजिंग नहीं देते हैं, हम सिर्फ लूजिंग देते हैं आसन के साइड में अपने बैक पार्ट के लिए। तो हमने बैक पार्ट में लूजिंग दे दी है। तो चलिए अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले हमें यहाँ पर अपनी पैंट में एक प्लेट डालनी है जो कि चार इंच लंबी रहेगी और एक इंच चौड़ी रहेगी। इस तरीके से सेंटर क्रीज में हाफ हाफ इंच का निशान लगाते हुए यहाँ पे एक प्लेट बना देना है, जो कि ये प्लेट हम पैंट में डालते हैं तो फिटिंग बहुत अच्छी बैठती है। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो देखिए इस साइड से हमें कोई भी लूजिंग या कोई भी एक्स्ट्रा मार्जिन इसमें नहीं रखना होता है। तो देखिए बिल्कुल सेम निशान पर हमने कटिंग किया है। इस साइड में हम अपने बैक पार्ट से कटिंग करेंगे। उसके बाद हम अपने फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट को अलग-अलग करते हुए अपने फ्रंट पार्ट की जो एक्स्ट्रा kapda है उसे भी अलग कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारी कटिंग हो चुकी है। अब हम इसमें मेन पॉइंट्स पे कट लगा लेते हैं। इस तरीके से यहाँ पर हमने कट लगा लिए हैं। अब अपने फ्रंट और बैक पार्ट को अलग-अलग कर लेते हैं। देखिए इस तरीके से ये हमारे बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट अलग-अलग हो चुके हैं। अब हम ये जो फ्रंट पार्ट में एक्स्ट्रा मार्जिन है, जो हमारे बैक पार्ट का मार्जिन है, उसे हम हाफ इंच छोड़ते हुए इस तरीके से कट कर देंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने अपने फ्रंट पार्ट से एक्स्ट्रा मार्जिन को कट कर दिया है और यहाँ पर भी हमने कट लगा लिए हैं। हम आपको अच्छे से इसे दिखा देते हैं कि किस तरीके से हमारा फ्रंट और बैक पार्ट नज़र आते हैं। तो देखिए, इस तरीके से हमारा फ्रंट पार्ट जो है वो थोड़ा छोटा रहता है बैक पार्ट से, और बैक पार्ट जो है हमारा दो से ढाई इंच लूजिंग के साथ रहता है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।